पिछली वीडियो में हमने पढ़ा था कि एसिड और बेस आपस में रिएक्ट करके सॉल्ट और पानी बनाते हैं। इसी चीज पर मबनी हमने ये भी कहा था कि अगर एक चीज है जो एसिड के साथ रिएक्ट करके सॉल्ट और पानी बनाए तो इसके लिए इस चीज का बेस होना लाजमी है। और इसी तरह अगर एक चीज है जो बेस के साथ रिएक्ट करके सॉल्ट और पानी बनाए तो इसके लिए इसका एसिड होना लाजमी है। अब हम इसी खसूसियत का इस्तेमाल करते हुए ये पढ़ेंगे कि एसिड और बेस मेटल्स और नॉन मेटल्स के ऑक्साइड के साथ किस तरह रिएक्ट करते हैं, और इसे पढ़ने से आपको मेटल्स और नॉन मेटल्स के बारे में बहुत सी हैरान कुन बातें पता चलेंगी। तो चले शुरू करते हैं। यहाँ मेरे पास मैग्नीशियम का ऑक्साइड है, यानी मैग्नीशियम एक Metal है और मैं इसकी ऑक्साइड को यहाँ पर ले रही हूँ। तो इसका मतलब ये हुआ कि मैं एक मेटालिक ऑक्साइड को HCl यानी एसिड के साथ रिएक्ट करवा रही हूँ। तो क्या आप इस वीडियो को रोककर ये बता सकते हैं कि इस रिएक्शन के नतीजे में कौन-कौन से प्रोडक्ट बनेंगे और इस रिएक्शन पर मबनी क्या आप ये बता सकते हैं कि इसमें मैग्नीशियम ऑक्साइड की क्या नेचर होगी? इस वीडियो को रोकें और जरा एक बार इसका जवाब देने की कोशिश करें। अगर आप खुद से कोशिश कर चुके हैं तो चलिए आए आगे चलते हैं। अब ये मैग्नीशियम आयन क्लोरीन माइनस की तरफ खींचेगा और बिल आखिर हमें इसके नतीजे में मैग्नीशियम क्लोराइड मिलेगा। इसका फॉर्मूला होता है MgCl2। इसी तरह हाइड्रोजन आयन ऑक्सीजन की तरफ खींचेगा और इसके नतीजे में हमें पानी मिलेगा यानी H2O। अब मैं जल्दी से इसे बैलेंस कर देती हूँ। यहाँ दो हाइड्रोजन और दो क्लोरीन है तो मैं इस तरफ भी दो लिख दूंगी। हम्म, ठीक हो गया। अब देखिए यहाँ ये कंपाउंड एक एसिड के साथ रिएक्ट कर रहा है ताकि हमें सॉल्ट और पानी दे सके, लेकिन हमने पहले पढ़ा था कि एसिड सिर्फ बेस के साथ ही रिएक्ट करके सॉल्ट और पानी बनाते हैं, यानी इससे हमें पता चलता है कि इस रिएक्शन के लिए इस कंपाउंड का बेस होना लाजमी है, है ना? बिल्कुल जनाब, मैग्नीशियम ऑक्साइड या मेटालिक ऑक्साइड आमतौर पर बेसिक होते हैं, यानी कि मेटालिक ऑक्साइड दरअसल एसिड के साथ बेस की तरह काम करते हैं ताकि ये रिएक्ट करके हमें सॉल्ट और पानी दे सकें। चलिए अब थोड़ा और समझने के लिए कोई और मिसाल ले लेते हैं। तो यहाँ पर मैं कैल्शियम ऑक्साइड ले रही हूँ। कैल्शियम जो कि एक Metal है, मैं इसका ऑक्साइड ले रही हूँ और मैं इसे HCl acid के साथ रिएक्ट करवाऊंगी। अब ये calcium ion chlorine minus ion की तरफ खींचेगा और हमें इसके नतीजे में कैल्शियम क्लोराइड मिलेगा, जिसका फॉर्मूला होता है CaCl2। अच्छा, अब ये एक सॉल्ट है। अब इसी तरह हाइड्रोजन आयन ऑक्सीजन आयन की तरफ खींचेगा और बिल आखिर हमें इसके नतीजे में H2O यानी पानी मिलेगा। तो यहाँ भी आप देख सकते हैं कि मेटालिक ऑक्साइड एक एसिड के साथ रिएक्ट कर रहा है ताकि हमें ये रिएक्ट करके सॉल्ट और पानी दे सके। तो इस चीज से हम ये नतीजा निकाल सकते हैं कि मेटालिक ऑक्साइड बेसिक नेचर रखते हैं, यानी कि ये बेस की तरह काम करते हैं और एसिड के साथ मिलकर ये सॉल्ट और पानी बनाते हैं।
अब आप लोगों के जहन में ये सवाल आ सकता है कि हमने पहले तो पढ़ा था कि बेसिस वो कंपाउंड होते हैं जो पानी में या एक्वस सॉल्यूशन में घुलकर OH नेगेटिव आयन की तादाद में इजाफा करते हैं। अब ये कैसे मुमकिन है कि कैल्शियम ऑक्साइड OH नेगेटिव आयंस की तादाद में इजाफा करे? अगर ये ऐसा नहीं कर सकता तो फिर ये बेस कैसे हुआ भाई? तो ये बहुत अच्छा सवाल है। इस सवाल का जवाब समझने के लिए चले चीजों को थोड़ा तफसील से देखते हैं। यहाँ मैं कैल्शियम ऑक्साइड ले रही हूँ और इसे पानी के साथ मिला रही हूँ। अब यहाँ होगा क्या कि कैल्शियम ऑक्साइड अपने आयंस यानी कैल्शियम टू पॉजिटिव और ओ टू नेगेटिव आयन में टूट जाएगा और अब ये ओ टू नेगेटिव आयन इस पानी के मॉलिक्यूल के साथ मिल जाएगा यानी कंबाइन हो जाएगा और अब ये दोनों मिलकर हाइड्रोक्साइड आयन बनाएंगे यानी ओ एच नेगेटिव आयन। अब चूंकि यहाँ दो ऑक्सीजन और दो हाइड्रोजन हैं तो इसे ठीक करने के लिए मैं यहाँ भी दो लगा देती हूँ। हम्म, अब ये सही हो गया। अब यहाँ आप देख सकते हैं कि मेटालिक ऑक्साइड पानी में मिलकर या फिर किसी भी एक्वस सॉल्यूशन में हाइड्रोक्साइड आयन बनाएंगे और चूंकि ये हाइड्रोक्साइड आयन की तादाद में इजाफा कर रहे हैं तो हम कह सकते हैं कि मेटालिक ऑक्साइड भी बेसिक नेचर रखते हैं। इस चीज को साबित करने के लिए यहाँ मेरे पास आपके लिए एक तजुर्बा भी मौजूद है। यहाँ मैंने कैल्शियम ऑक्साइड को पानी में मिलाया है और फिर मैंने इसमें लिटमस डाला है। आप देख सकते हैं कि इसका रंग नीले रंग में तब्दील हो रहा है और आप ये पहले से ही जानते हैं कि बेस होने की सूरत में लाल लिटमस नीले लिटमस में तब्दील हो जाएगा। तो अब मैं उम्मीद करती हूँ कि इस तजर्बे के साथ आपको इस बात का यकीन हो गया होगा कि मेटालिक ऑक्साइड बेसिक नेचर रखते हैं। अब क्या आप ये बता सकते हैं कि अगर मेटालिक ऑक्साइड किसी बेस के साथ रिएक्ट करेंगे तो इसके नतीजे में कौन से प्रोडक्ट्स बनेंगे? चलिए मिसाल के तौर पर इस कैल्शियम ऑक्साइड को सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट करवाते हैं, तो आप बता सकते हैं कि इस रिएक्शन के नतीजे में कौन से प्रोडक्ट्स बनेंगे? तो जनाब यहाँ कोई भी रिएक्शन अमल में नहीं आएगा। देखिए हमने पढ़ा था कि ये कैल्शियम ऑक्साइड कैल्शियम दो पॉजिटिव और ऑक्सीजन दो नेगेटिव आयन में टूट जाएगा। बिल्कुल इसी तरह से ये sodium hydroxide sodium plus ion और हाइड्रोक्साइड नेगेटिव आयन में टूट जाएगा, कुछ इस तरह से। अब जरा सोचिए कि यहाँ कौन सा रिएक्शन मुमकिन है और कौन-कौन से प्रोडक्ट्स बन सकते हैं। अगर हम सोचें कि यहाँ डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन अमल में आए तब भी ये सोडियम इस OH नेगेटिव आयन की तरफ खींचेगा और दोबारा से ये NaOH ही बना लेगा, यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड ही बना लेगा। तो यहाँ इस सोल्यूशन में ये दोनों आयंस ही मौजूद रहेंगे और कोई नया प्रोडक्ट नहीं बनेगा। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि मेटालिक ऑक्साइड आम तौर पर बेस के साथ रिएक्ट नहीं करते। तो यहाँ आप कह सकते हैं कि मेटल ऑक्साइड एसिड के साथ मिलकर सॉल्ट और पानी बनाते हैं, इसलिए इसका मतलब ये हुआ कि ये बेसिक नेचर रखते हैं और साथ ही ये मेटल ऑक्साइड अमूमन बेस के साथ रिएक्ट नहीं करते। अमूमन हमने इसलिए कहा है चूंकि इसमें भी कुछ मुस्तस्नियात या एक्सेप्शंस मौजूद होती हैं।
मिसाल के तौर पर एल्यूमिनियम ऑक्साइड, जिंक ऑक्साइड वगैरह वगैरह। ये ऐसे Metal ऑक्साइड हैं जो कि एसिड के साथ मिलकर तो सॉल्ट और पानी बनाते ही हैं, लेकिन ये बेस के साथ भी रिएक्ट करते हैं ताकि सॉल्ट और पानी बना सकें। यानी कि ये दोनों ही हैं, एसिडिक भी हैं और बेसिक भी हैं। अभी आपको इस बारे में परेशान होने की जरूरत नहीं है। अभी हम सिर्फ ये कह सकते हैं कि आम तौर पर मेटालिक ऑक्साइड बेसिक होते हैं, क्योंकि ये एसिड के साथ रिएक्ट करके सॉल्ट और पानी बनाते हैं। चले अब नॉन मेटालिक ऑक्साइड की कुछ बात करते हैं। तो यहाँ मेरे पास कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद है। देखिए, कार्बन एक नॉन Metal है और मैंने इसका ऑक्साइड लिया है और मैं अब इस नॉन मेटालिक ऑक्साइड को एक बेस सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट करवाऊंगी। इस सूरत में ये सोडियम कार्बन डाइऑक्साइड के साथ मिलकर सोडियम कार्बोनेट बनाएगा, जिसका फॉर्मूला होता है Na2CO3, और इसके साथ ही हमें पानी भी मिलेगा। चलिए अब हम इस इक्वेशन को जल्दी से बैलेंस कर लेते हैं। तो हम यहाँ भी दो लिख लेते हैं और ये बैलेंस हो गई। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि ये कंपाउंड एक बेस के साथ रिएक्ट कर रहा है ताकि हमें सॉल्ट और पानी दे सके। और हमने पहले भी पढ़ा था कि एसिड और बेस आपस में रिएक्ट करके सॉल्ट और पानी बनाते हैं, इसलिए मैं ये कह सकती हूँ कि इस रिएक्शन को अमल में आने के लिए इस कंपाउंड का एसिड होना लाजमी है। सिर्फ इसी सूरत में ये बेस के साथ रिएक्ट करेगा और बदले में हमें सॉल्ट और पानी देगा। तो इससे हमें पता चलता है कि नॉन मेटालिक ऑक्साइड एसिडिक होते हैं या एसिडिक नेचर रखते हैं, यानी ये एसिड की तरह काम करते हैं और बेस के साथ मिलकर सॉल्ट और पानी बनाते हैं। अब आप शायद सोच रहे हों कि ये हो किस तरह रहा होता है, क्योंकि हम जानते हैं कि तारीफ के मुताबिक एसिड वो कंपाउंड्स होते हैं जो पानी में या किसी एक्वस सॉल्यूशन में घुलकर H पॉजिटिव आयंस की तादाद में इजाफा करते हैं। तो अब ये कैसे मुमकिन है कि ये carbon dioxide H positive ions की तादाद में इजाफा करे? तो इससे भी समझने के लिए हम थोड़ी सी गहराई में जाते हैं। तो देखिए, जब कार्बन डाइऑक्साइड पानी में मिलता है तो ये कार्बोनिक एसिड बनाता है, यानी H2CO3, और ये H2CO3 अमूमन H पॉजिटिव और HCO3 नेगेटिव आयन की शक्ल में पाया जाता है। तो आप देख सकते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड जब पानी में मिलता है तो इसके नतीजे में हमें मजीद H पॉजिटिव आयंस मिलते हैं, यानी कि H पॉजिटिव आयंस की तादाद में इजाफा हो रहा होता है। और इसी वजह से हम यकीन के साथ ये कह सकते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड जो कि नॉन मेटालिक ऑक्साइड है, ये एसिडिक नेचर रखता है। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप ये बता सकते हैं कि मेटालिक ऑक्साइड का नेचर क्या होता है और नॉन मेटालिक ऑक्साइड का नेचर क्या होता है। और अगर अभी भी आप किसी चीज में उलझ रहे हों तो आपने घबराना नहीं है, आप दोबारा इस वीडियो को देखकर इस मौजू को दोहरा सकते हैं।